तो कैसे आप लोग, मैं नाम अंश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Ansh Talkies. तो आज का ये वीडियो बहुत ही ज्यादा खास और बहुत ही ज्यादा एक इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसे एक एडिटिंग सिखाने वाला हूँ, ऐसा एक Tutorial देने वाला हूँ जो कि अभी यहाँ पर Instagram की रील्स के अंदर बहुत ही ज्यादा ट्रेंड कर रहा है। और अगर आप लोग इस तरीके की वीडियो को बनाते हो तो बहुत ही ज्यादा ये चांसेस हो जाता है कि आपका भी वीडियो यहाँ पर ट्रेंडिंग करेगा, आपका भी वीडियो यहाँ पर वायरल जाएगा। तो इस ट्रेंड का नाम क्या है? तो इस ट्रेंड का नाम है यहाँ पर, मैं आपको ये वीडियो यहाँ पर दिखा दूंगा तो उससे आप लोग अंदाजा लगा सकते हो। और आपने इस वीडियो को यहाँ पर Instagram के अंदर देखा भी होगा क्योंकि वो अभी यहाँ पर बहुत ही ज्यादा ट्रेंड कर रहा है, ठीक है। तो आप लोग भी इस तरीके की वीडियो को किस तरीके से बना सकते हो अपने इस छोटे फोन के मदद से, तो आज मैं आप लोग को वही यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। एडिटिंग बहुत ही ज्यादा इजी है, बहुत ही ज्यादा एक आसानी से आप लोग इस एडिटिंग को कर सकते हो, इसको बना सकते हो। पांच से दस मिनट के अंदर आप पूरा इस वीडियो को बना सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। लेकिन आप लोग को इस वीडियो को, मेरे वीडियो को एकदम स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही ज्यादा छोटा छोटा एडिटिंग है। तो अगर आप लोग एक भी पार्ट को मिस करते हो तो आपका ये जो वीडियो है वो अच्छी तरीके से नहीं बन पाएगा। और इस पूरी एडिटिंग को करने के लिए आप लोग को यहाँ पर एक एप्लीकेशन चाहिए होगा जिसका नाम है कैपकट एप्लीकेशन। तो वो आप लोग को यहाँ पर प्ले स्टोर के अंदर नहीं मिलने वाला। उसको डाउनलोड करने के लिए आप लोग को सिंपली क्रोम में जाना है। जाने के बाद आप लोग को यहाँ पर सर्च लेना है कैपकट एपीके। तो आप लोग वहाँ पर किसी भी वेबसाइट से जाके उसको डाउनलोड कर सकते हो एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट में। और अगर आप लोग को उसका डायरेक्ट लिंक चाहिए तो वो भी आप लोग यहाँ पर पा सकते हो। आप लोग को सिंपली मेरे को Instagram पे मैसेज कर देना है, तो मैं आपको वहां पर डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। तो उसको डाउनलोड करने के बाद आप लोग को यहाँ पर क्या-क्या चीज करना पड़ेगा, किस तरीके से एडिटिंग करना पड़ेगा, सब कुछ मैं आपको अपने फोन के स्क्रीन में ले जाके एकदम डिटेल वाइज समझा देता हूँ।
तो सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर तीन एप्लीकेशन चाहिए होगा। फर्स्ट आपका कैपकट, सेकंड आपका snap vpn, थर्ड आपका picsart। तो snap vpn और picsart का जो लिंक होगा वो मैं आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, और कैपकट का जो लिंक होगा वो मैं आपको यहाँ पर Instagram पे दे दूंगा। तो तीनों को डाउनलोड करने के बाद आप लोग को तीनों को साइड में रख देना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर सिंपली Instagram को खोल लेना है। तो Instagram को खोल लेने के बाद आप लोग को यहाँ पर इस प्रोफाइल में आ जाना है, इस बंदी के प्रोफाइल में। इसका जो लिंक है वो भी मैंने आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप लोग वहाँ से भी जाके इसको चेकआउट कर सकते हो। तो आने के बाद आप लोग को यहाँ पर सिंपली इफेक्ट्स वाले सेक्शन में जाना है। आप लोग को यहाँ पर ढेर सारे इफेक्ट्स मिल जाएंगे। तो आप लोग को यहाँ पर किन्हीं सात इफेक्ट को चूज करके आप लोग को यहाँ पर सात डिफरेंट डिफरेंट छोटा छोटा क्लिप वीडियोस बना लेना है। तो बना लेने के बाद आप लोग को यहाँ पर और एक वीडियो बनाना है विदाउट एनी फिल्टर, ठीक है ना। मतलब टोटल आप लोग को यहाँ पर आठ वीडियोस बना लेना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर उन सात वीडियोस के तीन स्क्रीनशॉट लेना है। मतलब कि आप लोग को यहाँ पर पर वीडियो का तीन स्क्रीनशॉट लेना है। टोटल आप लोग को यहाँ पर seven into three means twenty one screenshot ले लेना है।
उसके बाद आप लोग को यहाँ पर क्या करना है, आप लोग को यहाँ पर सिंपली picsart के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आप लोग को यहाँ पर प्लस वाला आइकॉन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर फोटोज़ वाले सेक्शन में जाना है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि जो मेरा यहाँ पर सात वीडियोस था, उन सात मतलब पर वीडियो का मैंने यहाँ पर तीन तीन स्क्रीनशॉट ले लिया है। टोटल मैंने यहाँ पर ट्वेंटी वन स्क्रीनशॉट ले लिया है। तो आप लोग को यहाँ पर सिंपली किसी एक पिक्चर को आप लोग को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है ना। सिलेक्ट करने के बाद आप लोग को यहाँ पर टूल्स पे जाना है। जाने के बाद आप लोग को यहाँ पर फ्री क्रॉप में जाना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर सिंपली बैकग्राउंड में कुछ इस तरीके से आप लोग को ड्रॉ कर, मतलब अपने फेस को और अपने बॉडी में कुछ इस तरीके से लाल रंग को भर देना है। मतलब हम लोग यहाँ पर इसको बैकग्राउंड को रिमूव कर दे रहे हैं, ठीक है ना। कुछ इस तरीके से रिमूव कर देने के बाद आप लोग को यहाँ पर एरो में क्लिक करना है। उसके बाद सेफ में क्लिक कर लेना है। मतलब आप लोग इसको थोड़ा सा अच्छी तरीके से कर लेना, मैं यहाँ पर जल्दी जल्दी कर रहा हूँ तो इस तरीके से ये हो चुका है, ठीक है। तो आप लोग को यहाँ पर कुछ इस तरीके से बैकग्राउंड को रिमूव कर देना है हर 21 इमेजेस का। थोड़ा सा मेहनत वाला काम है, मेरे को पता है, लेकिन अगर आप लोग को अच्छा क्वालिटी वाला चाहिए तो आप लोग को यहाँ पर थोड़ा सा तो मेहनत करना ही पड़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप लोग को सेम प्रोसेस को 21 फोटोज़ में अप्लाई कर देना है। तो इसको कर देने के बाद आप लोग को यहाँ पर सिंपली सेव में क्लिक कर देना है। सेव में क्लिक करने के बाद आपका जो ये पिक्चर है वो यहाँ पर गैलरी में स्टोर हो जाएगा। तो यहाँ पर ये चीज़ हम लोग का कंप्लीट हो चुका है। आप लोग को यहाँ पर 21 इमेजेस में सेम चीज़ करना है, तो ये ध्यान में रखना, ठीक है ना। तो ये कर देने के बाद अभी आप लोग को यहाँ पर सेकंड काम करना है, वो है snap vpn को आप लोग को यहाँ पर ओपन कर देना है। तो ओपन कर देने के बाद आप लोग को यहाँ पर वर्चुअल लोकेशन में क्लिक कर देना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर किसी भी एक सर्वर में कनेक्ट हो जाना है। हम लोग यहाँ पर सिंगापुर के सर्वर में कनेक्ट हो जाते हैं। कनेक्शन कंप्लीट हो जाने के बाद आप लोग को यहाँ पर बैक में प्रेस करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर कैपकट के एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। एक चीज़ आप लोग को यहाँ पर ध्यान रखना है कि जब तक कि ना आप लोग यहाँ पर वीपीएन को कनेक्ट करते हो, आप लोग यहाँ पर कैपकट के एप्लीकेशन को नहीं चला सकते। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मेरे वीडियोस के सेक्शन में कि मैंने यहाँ पर सात सॉरी टोटल जो आठ वीडियोस था वो मेरा यहाँ पर ऑलरेडी मौजूद है। तो हम लोग यहाँ पर उन्हीं आठ वीडियोस को सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है ना। तो एक दो सॉरी तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ हमने इसको सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद हम लोग इसको यहाँ पर ऐड कर देते हैं बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीके से। उसके बाद आप लोग यहाँ पर एकदम लास्ट में आप लोग को स्क्रॉल करना है। आप लोग देख सकते हो कि एक वाटर मार्क आ जा रहा है भाई। वाटर मार्क हम लोग क्यों चाहिए हम लोग को अपने वीडियो पे, तो हम लोग यहाँ पर सिंपली इसको होल्ड करेंगे। होल्ड करने के बाद डिलीट में प्रेस कर देंगे तो हमारा जो वाटर मार्क था वो यहाँ पर हट चुका है परमानेंटली। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर क्या करना है, आप लोग को सिंपली और ऐड ऑडियो में प्रेस कर देना है। कर देने के बाद आप लोग को यहाँ पर सिंपली एक्सट्रैक्टेड में क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद आप लोग को मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया है, तो आप लोग को उस लिंक पे क्लिक करके आप लोग को एक वीडियो को डाउनलोड कर लेना है, ठीक है ना। मेरा ये ऑलरेडी डाउनलोडेड है तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ।
My boys won't
तो यहाँ पर मेरा ये जो वीडियो था वो यहाँ पर डाउनलोडेड है, तो मैं इसको सिलेक्ट करके इंपोर्ट साउंड ओनली में क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो मतलब क्या है कि हम मेरा जो वो जो वीडियो था उसमें से वो जो मेन जो साउंड है मेरा वो यहाँ पर निकल के एक्सपोर्ट होके आ चुका है मेरे इस वीडियो पे। तो आप लोग को सिंपली इस स्टेप को फॉलो कर लेना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर बैक में प्रेस करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर क्या क्या स्टेप करना पड़ेगा वो आप लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से ध्यान दे के समझ लीजिए, ठीक है ना। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर अभी सारा जो खेल है ना वो है बीट्स का खेल, ठीक है। और बीट्स मैं आप लोग को यहाँ पर सिखा नहीं सकता, थोड़ा सा एक अंदाज़ा लगा सकता हूँ, लेकिन आप लोग को मैं सिखा नहीं सकता, वो आप लोग को खुद से समझ के करना पड़ेगा। तो गाना यहाँ पर मेरे मैं अभी यहाँ पर गाना को प्ले नहीं कर सकता, लेकिन आप लोग यहाँ पर अंदाज़ा से समझ सकते हो कि आप लोग को यहाँ पर सिंपली जब ये बीट टा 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 ऐसा कुछ हो रहा है ना, तो तभी आप लोग को यहाँ पर वो तीन इमेज को साइमल्टेनियसली लगा देना है, ठीक है ना। और आप लोग ये देख सकते हो कि मेरा ये जो फर्स्ट वाला वीडियो है ना वो कितना टेन सेकेंड लंबा है, बाप रे बाप, इतना तो हम लोग को चाहिए नहीं। यहाँ पर आप लोग को आप लोग ये अकॉर्डिंग टू द साउंड करना, ठीक है। लेकिन मैं आपको एक अंदाज़ा बोल देता हूँ कि आप लोग को यहाँ पर टू सेकेंड्स, ठीक है, आपको यहाँ पर टू सेकेंड्स कम से कम रखना है अपने वीडियो को। तो आप लोग अपने वीडियो को यहाँ पर शॉर्ट कैसे करोगे, तो आप लोग को यहाँ पर सिंपली अपने वीडियो के अंदर यहाँ पर इस तरीके से प्रेस करना है, उसके बाद स्प्लिट में करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर बाकी जो पोर्शन है जो आपको नहीं चाहिए उसका आपको यहाँ पर सिंपली डिलीट कर देना है। तो आप लोग को ये जो है आप लोग देख सकते हो, अगर हम लोग यहाँ पर स्प्लिट करते हैं तो आप लोग देख सकते हो कि ये 1.4 सेकंड का है। तो अगर आप लोग को इसको बढ़ाना कम करना है तो आप लोग इस तरीके से इसको बड़ा कम कर सकते हो। हम लोग इसको यहाँ पर 1.5 सेकंड तक ही रखने देते हैं। और बाकी का भी आप लोग इस तरीके से यहाँ पर स्प्लिट करके बाकी को हटा के आप लोग इसको अपने हिसाब से अकॉर्डिंग टू द बीट आप लोग इसको यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हो। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, मैंने इसको अकॉर्डिंग टू द बीट इसको मैंने अपने जो क्लिप्स था मेरा वीडियो क्लिप्स उसको मैंने यहाँ पर छोटा कर दिया है। अभी मेन बात आ जाता है कि वीडियो मतलब फोटो ऐड करने का। तो अभी आप लोग को यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, अभी आप लोग को फिर से यहाँ पर सिंपली ओवरले, एक ओवरले का सेक्शन दिख रहा है ना, तो आप लोग को सिंपली यहाँ पर ओवरले में क्लिक कर देना है। लेकिन उससे पहले आप लोग को यहाँ पर beat, according to the beat, जब यहाँ पर टा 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 ये हो रहा है ना, तो आप लोग को वो देख लेना है कि वो कब हो रहा है। तो हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं अच्छी तरीके से। आपको आवाज़ नहीं आ रहा होगा लेकिन मेरे को आ रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पर आवाज़ को कम कर दिया है, ठीक है। तो इस पोर्शन के, हाँ, इस पोर्शन में टा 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 हो रहा है, तो हम लोगों ने इस पोर्शन में इस डंडी को लगा दिया। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर सिंपली ओवरले में क्लिक करना है, उसके बाद ऐड ओवरले। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, आप लोग को यहाँ पर फोटोज़ में आना है और आप लोग देख सकते हो कि मेरा यहाँ पर जो मैं बैकग्राउंड को रिमूव किया था ना, वो सारे पिक्चर्स यहाँ पर आ चुका है। तो आप लोग को सिंपली यहाँ पर एक एक करके उस फोटो को यहाँ पर लगा देना है। तो मैं हम लोग यहाँ पर फर्स्ट वाले पिक्चर को चूज़ कर लेते हैं, ऐड ऐड करने के बाद आप लोग को यहाँ पर सिंपली इसको छोटा कर देना है, ठीक है ना।
इसको हम लोग क्लिक करते हैं, इसको स्प्लिट करते हैं, बाकी के पोर्शन को किक आउट हटा देते हैं। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर सेम चीज़ करना है, आप लोग इसको थोड़ा सा एक्सपैंड कर दो ताकि आप लोग को एडिटिंग करने में थोड़ा सा आसानी हो। तो आप लोग को यहाँ पर क्या करना है, आप लोग को यहाँ पर ये जो पिक्चर है ना, इसको आप लोग को यहाँ पर इस तरीके से अच्छी तरीके से एडजस्ट कर लेना है जैसे कि वीडियो में था। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर सिंपली थोड़ा सा एक सेकंड का गैप देके आप लोग को यहाँ पर सेकंड ओवरले में क्लिक कर लेना है। उसके बाद आप लोग को फिर से दूसरा जो पिक्चर है उसको यहाँ पर ऐड कर देना है कुछ इस तरीके से। आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने इसको ऐड कर दिया है और आप लोग अपने बीट के हिसाब से आप लोग खुद से भी कर सकते हो ये चीज़, इतना भी ज़्यादा कोई डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर सेकंड जो पिक्चर है उसको हम लोग इस तरीके से एडजस्ट कर लेते हैं। बहुत ही ज़्यादा देखने में अच्छा लग रहा है। और बाकी का जो पोर्शन है जैसे कि हर एक टाइम होता है, आप लोग को सिंपली यहाँ पर स्प्लिट करके यहाँ पर डिलीट कर देना पड़ेगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा फिर से थोड़ा सा गैप देके आप लोग को यहाँ पर सेकंड ओवरले में क्लिक कर लेना है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर थर्ड जो हम लोग का पिक्चर था जहाँ पर मैं बहुत ही ज़्यादा हैंडसम दिख रहा हूँ, तो ये उसको आप लोग को यहाँ पर ऐड कर देना है और वो हम लोग रखेंगे एकदम मिडिल पे। कर देने के बाद ये हम लोग का पूरा एकदम कंप्लीट हो चुका है फर्स्ट पार्ट। और आप लोग को ये बाकी पोर्शन फिर से इस तरीके से आप लोग को यहाँ पर डिलीट कर देना है। और आप लोग को हर इस सात वीडियोस में आप लोग को सेम चीज़ करना है। मैं पूरा नहीं दिखा रहा वरना ये एकदम इतिहास बन जाएगा मेरा वीडियो। तो आप लोग को ये पूरा चीज़ कर लेना है, ठीक है ना। तो अभी आप लोग को यहाँ पर क्या करना है वो अच्छी तरीके से समझ लो। तो आप लोग को यहाँ पर फर्स्ट फोटो में आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आप लोग को नीचे एक ऑप्शन मिल रहा होगा एनिमेशन का, तो आप लोग को वहाँ पर प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद थोड़ा सा यहाँ पर लोडिंग में टाइम लग सकता है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर इन करके एक आपको ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप लोग को वहाँ पर प्रेस करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर स्क्रॉल करके आप लोग को एक इफेक्ट को यहाँ पर डालना है जो कि है स्विंग बॉटम, ठीक है ना। तो उसको हम लोग यहाँ पर सिलेक्ट करके फुल ड्यूरेशन जो है ना उसका आप लोग को एकदम फुल रखना है। तो रख देने के बाद आप लोग को यहाँ पर टिक मार्क में क्लिक कर देना है। सेकंड में भी सेम चीज़ है, आप लोग को यहाँ पर एनिमेशन में जाना है, इन में जाना है। उसके बाद आप लोग को है यहाँ पर स्विंग को खोल लेना है, स्विंग बॉटम, ठीक है ना। करने के बाद इसको ड्यूरेशन में हम लोग फुल रखेंगे ड्यूरेशन। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर टिक मार्क कर देना है। थर्ड के लिए भी हम लोग यहाँ पर सेम चीज़ करते हैं, क्लिक करते हैं। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर लेयर में क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर एनिमेशन में क्लिक करना पड़ेगा, इन। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर फिल्टर को चूज़ कर लेना है जो एनिमेशन है, स्विंग बॉटम। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर ड्यूरेशन को फुल रखना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर टिक मार्क में क्लिक कर देना है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा जो तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा जो ये जो स्टाइल था वो एकदम एग्जैक्ट जैसा कि यहाँ पर Instagram पे वायरल जा रहा है ना, एग्जैक्ट उसी तरीके से यहाँ पर बन के आ चुका है। तो अभी मैं यहाँ पर सारे जितने बाकी के जो छः वीडियोस है उसके ऊपर भी मैं यहाँ पर सेम चीज़ को अप्लाई करता हूँ और आप लोग को यहाँ पर फाइनल प्रोडक्ट मैं दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर सारे वीडियोस में तीन तीन करके फोटोज़ लगा दिया है और मैंने जो सेटिंग्स बताया था वो सब कुछ मैंने यहाँ पर अप्लाई कर दिया है। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, मैंने अपना आवाज़ को देख लेता हूँ एक बार, हाँ ये कमी है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो एकदम स्टार्टिंग से मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, बहुत ही ज़्यादा ये अच्छा देखने में लग रहा है, ठीक है ना। बहुत ही ज़्यादा ये खूबसूरत, बहुत ही ज़्यादा ये अच्छा देखने में लग रहा है, एकदम परफेक्ट बना है, ठीक है ना। एक सिंगल वर्ड में अगर मैं इसको एक्सप्लेन करना चाहूँ तो एकदम परफेक्ट बना है।
अभी आप लोग को यहाँ पर कुछ नहीं करना है, सिंपली आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि एरो का एक बटन आ रहा है ना एकदम ऊपर में, तो आप लोग को वहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग को इसको एक्सपोर्ट कर देना है एकदम 1080p में, और बस आपका वीडियो यहाँ पर वायरल जाने के लिए एकदम रेडी हो चुका है। उसके बाद आप लोग यहाँ पर Instagram में इसको छोड़ सकते हो, जहाँ मर्जी, व्हाट्सएप, फेसबुक, जहाँ मर्जी आप लोग इसको छोड़ सकते हो और ढेर सारे व्यूज़, लाइक्स, कमेंट्स पा सकते हो। तो मिलते हैं ऐसे ही ऑसम वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप लोग मेरे यहाँ पर कमेंट बॉक्स में मेरे को पूछ सकते हो, या फिर आप लोग डायरेक्टली एकदम Instagram पे भी मेरे से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।